गरिब गरिषी दवार एगर है बहुत हैं मांगी भीख ना खावें और कोट पाप का मूल जहां हैं तो कूं कौन छोटा वे हैं किसी भी गरिष्टी के गरमा अपने रोटी नी खानी आपके उपर बहुत गना भार बढ़ जागा कैसे महाराज कहते हैं कि जिसके इस वर्पद से मरहम नाहीं गरही आन उबासी जाकी भीख्षा संत ना खावा पड़ काल की फासी अब बता दिया कि जो आपका उपदेशी नहीं है हमारा नाम नहीं ले रहा कि उसकी रोटी मत खाना उसको उपर पूरा बाहर द्रया तीन लोगताएं कि पाप करम उसके उपर जमा से उसका अनमत खाना काल की फासी पड़ेगी अपने हंस को अपना बढ़ा कर उसको नाम दे करके हम पाठ करने जाते हैं पहले उसको एक उपदेशी बना लेते हैं उस गर के आदमी को नहीं हम पाठ करने जाते हैं कती विचय को किम्मे भी हो तो पहले उसके एक सदस्य को नाम दे देते हैं फिर हमारा वहाँ पर पाठ करने रहा हुजाश जब हम पाट करने जाते हैं तो इसी परकार कहते हैं इस वर्पद से इस वर्पद से मरहम नाही गरही आन उपासी आन कहें दूसरी कभीर साहब न छोड़ का है और क्या है कि पूजा करता को मता की को मसानी की को कुछी वस्तु की उस उपासी का उस उपासना करने वाले हन्स की हम कभी भोजन नहीं खाना चाहिए गरीब डूम बाट वैसा सासी का पैसा जाके आवे बिन ही भुजा जातर सतल नीच धान जो खावे इमांग तेहां ड कीवरा की डंग चकमाई करता अगला कहते हैं इनका भोजन डूम भाट वैसा सासी और इनका भोजन जो खावेगा बिन ही गुजा जावा नरक में उसने कौन छोटा हुए जो नीच धान जो खावे नीच कमाई से किया हुआ नीच जाती से नहीं संप्रग्यां पै एक नेग निती तावने में नतब्रदूरी का करता है हर वह उसके कितनी छोटी जाती का है अमनों वह प्यारा से अन्नाम ले ले लेकिन नों कह नीच धान उनका है जो बुराई बुरे दंग से पैसा कमाता चै किसी उत जाती से है चै किसी जाती से करिभ नट पेरना कांँ जरसां णक्रामन बुरा कहाव मझत कर्क्साई दाकोत बराबर सर्वाण लंडी चोड़े हो के के नट पेरना कांधर साशी ब्रह्मन बुरा कहावे है कोण सा ब्रह्मन के लेका सारे दन्न और फिर बाणियांगे बेच के अब ठाट दारू पिवा है कापने कोण बेन पाले है वो बुरा कहावे है गरीब नट पेरना कांधर साशी ब्रह्मन बुरा कहावे है और कसाही डाक कोट बराबरे वो डाकोट है रेनों के कसाई बराबर शेवातों दकसाई डाकोट बराबरे सब बनियां का आवा है साथ साहे